इस वक्त एक बड़ी खबर आ रही है सबसे पहले उसके बारे में आपको बता दे महराली से आम आद्मी पार्टी विदायक नरेश यादों के काफिले पर हमला हुआ है देर रात अग्यात बंदुगधारी ने तावर तोड गोलिया बरसा दी जिसमें एक कारेकरता की मौत हो गई जबकि एक की हालत गंभीर बनी हुई है अग्यात बंदुगधारी ने काफिले पर ताबर तोड फाइरिंग की देर रात दिल्ली में आम आजमी पार्टी विदायक के काफिले पर हमला हुआ दिल्ली से इस वक्त बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं आम आदी पार्टी विदायक नरेश यादो की काफिले पर अटैक किया गया वाजिद अली हमारे संभादाता हमारे साथ पोर्लैन पर जूट गया है वाजिद चिनाओन नतीजों के ठीक बाद विदायक के काफिले पर हमला होता है क्या कोछ जानकारी मिल रही है इसके बारे में देखिए बिल्कुर बता चाहूँगा लगभग रात को दस बट के 40 मिनट का वो वक्त था जब जो महरोली से जीते हुए पर्तियाशी थे आमादी पार्टी के एनरेश यादो वो अपने काफिले के साथ मंदिब से दर्शन करके लोट रहे थे तबी बसमकुछ इलाके के अंदर आने के बाद उनके उपर हमला वर हमला करते हैं हमला करने के साथ ही जिस जीप तो वो सवार थे है उस जीप के अंदर लगवाग पांच से च्छा लोग थे इसमें से दो लोगों गोली लगती है और एक शक्स की मौत जाती है जिसका नाम अशुक मान बताया जा रहा है जब कि दूसर जो हैंदर सिंग है वो पास की अस्पता काल में से बढ़ती कराया और उसका उपचा चाज़ आए पुलिस की अगर माने तो पुलिस जो है भी फिलाल किसी नतीजे पर नहीं पहुची है और पुलिस जो है चानविन कर दिया चानविन के बाद ही पता लग बिलकुल क्या स्यासी रंजिश के वज़े से हमला हुआ य तैनाती को देखकर यह अहसास हो जाता है कि यहां कोई बड़ी वार्दात हुई है जी हां इसी जगह पर किसी अग्याद बंदूगधारी ने चुनाव जीतने के बाद मंदिर का दर्शन करके लौट रहे विधायक नरेश श्यादव के काफेले पर अंदा दुन्द गोलिय चलाई यह गोलियें विधायकी गाड़ी पर सवार दो कारे करताओं को लगी जिसमें से एक की मौत हो गए काफी लोग पीछे चड़े हुए थे मैं आगे ड्राइवर के साथ में जो सीट होती है आगे कंडेक्टर वाली उस सीट में खड़ा हुआ था आगे इनरोग तो उसमें फिर काफी लोग थे पीछे बैक साइड में तो दो लोगों को उसमें गोली लगी जिसमें की अशोप म नरेश यादव ने काफिले के साथ पहले तो अपनी जीत का सेर्टिफिकट लेके आए और फिर दर्शन करने के लिए पास कहीं मंदिर में गए थे लेकिन जब इस वाले चौक पे यहां इस रैड राइट पे नरेश यादव का काफिला आता है तो उसके उपर अग्यात हमल नरेश यादव का कहना है कि उनकी ना तो किसी से कोई दुश्मनी है और ना ही उन्हें पहले किसी ने धंकी दी थी इसके बावजूद किसी ने उनके काफिले पर हमला करके उनके एक साथी की जान ले ली उन्होंने कहा कि अगर पुलस जंग से तफ्तीश करेगी तो आसानी से हमलावर का पता लग जाएगा। अस्पताल के बाहर तैनाथ है और सभी सबूतों को जुटाने की कोशिश में दिल्ली पुलस लगी हुई है और सभी एंगलों से छान बिन कर नहीं है और पता लगाने की कोशिश कर रही है कि आपके पर हमला किस ने किया। इस वारदात में विधायक नरेश शादफ बाल बाल बजग गए और उन्हें किसी भी तरह की कोई चोट नहीं आई। लेकिन एक नब निर्वाचित विधायक पर हमला होने की इस वारदात ने दिल्ली की सुरक्षन दजामों पर सवाल या निशान जरूर लगा दिया है। इस वारदात पर सियासी गर्मी अभी और भी बढ़ेगी। लेकिन बड़ा सवाल यही है कि जब बीच चौराहे पर दिल्ली के विधायक पर हमला हो सकता है तो आम जनता का क्या होगा। दिली सवाजीत अली के साथ टीम निउस निशन